हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। छावनी परिषद शिक्षक भर्ती 2024 नया एडवर्टीजमेंट जारी हुआ है, कोई परीक्षा या इंटरव्यू नहीं होगी। Hindi, English, science, social science, home science, arts, commerce, computer, physical education teachers की vacancy आई है। सभी राज्यों के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी के साथ में ईपीएफ, ईएसआई ये सारी सुविधाएँ आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाली है। काफ़ी अच्छी सैलरी जो है यहाँ पर आप लोगों की बनेगी, कोई फीस भी आप लोगों की नहीं लगेगी। कैसे जो है यहाँ पर अप्लाई करना रहेगा वो सारी चीज़ें हम नोटिफिकेशन में देखेंगे। बहुत ही छोटा नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पर जो है बिना सी टेट या किसी भी राज्य के टेट के बगैर भी जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। नोटिफिकेशन जो है कहाँ से आया है? छावनी परिषद बरेली की तरफ से ये vacancy आई है। मेन वेबसाइट पर जो है ये vacancy का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। एक ही पेजेस की ये पीडीएफ फाइल है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटा सा एडवर्टीजमेंट है। 16 फरवरी 2024 का जो है ये नोटिस है। पद का जो नाम है असिस्टेंट टीचर एलटी ग्रेड। इन्होंने लिखा है छावनी परिषद कार्यालय बरेली के विभिन्न स्कूलों में, यानी एक स्कूल की बात नहीं है, जितने भी इसके अंतर्गत जो स्कूल आते हैं छावनी परिषद कार्यालय बरेली के अंतर्गत, तो इसमें निम्नलिखित सहायक अध्यापकों की आपूर्ति आउटसोर्सिंग एजेंसी के माध्यम से की जा रही है। तो यहाँ पर सीट जो है वो बिल्कुल रिक्त है, इस वजह से vacancy निकाली गई है। सब्जेक्ट काफी है। तो चलिए देख लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या कही गई है। तो सबसे पहले जो है हिंदी के लिए इन्होंने कहा है बीए, आपने हिंदी या संस्कृत से किया हो, साथ में जो है वो एलटीबीटी या फिर बीएड आपका होना चाहिए। सी टेट या टेट जो है यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं लिखा गया है, ठीक है, तो नहीं चाहिए। बाकी आपके पास है तो काफी अच्छा रहेगा। इंग्लिश के लिए जो है बीए इंग्लिश के साथ में और ट्रेंड ग्रेजुएट। साइंस के लिए भी जो है ग्रेजुएशन यानी बीएससी जो है पीसीएम ग्रुप में होनी चाहिए। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने फिजिक्स एमएससी से किया हुआ है तो इनको प्राथमिकता दी जाएगी, प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है। जरूरी नहीं है एमएससी, बाकी बीएससी जो है पीसीएम ग्रुप से होनी चाहिए। दूसरा जो है साइंस की और जो vacancy है एक vacancy, तो इसमें जो है वो बीएससी पीसीएम ग्रुप से, केमिस्ट्री में जो है वो मास्टर डिग्री अगर है तो काफी अच्छा रहेगा कैंडिडेट के लिए। उसके बाद जो है इन्होंने सोशल साइंस के लिए कहा है कि आपका ग्रेजुएशन होनी चाहिए, इनमें से कोई दो सब्जेक्ट हिस्ट्री, सिविक्स, geography या इकोनॉमिक्स, दो सब्जेक्ट आपके होने जरूरी है और साथ में बीएड, ठीक है।
एमए पॉलिटिकल साइंस से जिन कैंडिडेट ने किया है तो उनको बिल्कुल प्रेफरेंस मिलेगी। होम साइंस के लिए ट्रेंड ग्रेजुएट होम साइंस में या फिर होम इकोनॉमिक्स में और यानी इसके अलावा जो है टीसी फ्रॉम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी या फिर diploma from Lady Irwin college Delhi से, ठीक है। आर्ट्स के लिए कहा है arts training certificate government arts and craft school से लखनऊ और technical art in intermediate from UP Madhyamik Shiksha Parishad और technical arts in high school from UP Madhyamik Shiksha Parishad. तो इसमें से किसी में भी आपने किया है तो बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे। कॉमर्स के लिए भी जो है यहाँ पर देखें बीकॉम वाले अप्लाई कर सकते हैं। केवल बीकॉम कहा है, बीएड नहीं कहा है कॉमर्स के लिए, केवल बीकॉम। जिन्होंने एमकॉम किया हुआ है उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। कंप्यूटर के लिए post graduate diploma computer science में, साथ में बीएससी इन कंप्यूटर या बीएससी इन कंप्यूटर एप्लीकेशन जो भी कैंडिडेट ने किया हुआ है अप्लाई कर सकते हैं। फिजिकल एजुकेशन टीचर या गेम टीचर के लिए trained graduate in physical education BPEd मांगा है और योगा डिप्लोमा है तो ऐसे कैंडिडेट को प्रेफरेंस मिलेगी, प्राथमिकता मिलेगी। तो जितनी भी vacancy है तो नंबर ऑफ vacancy एक यहाँ पर सभी में दी हुई है। Preference will be given to the candidate of assistant teacher LT grade वो have qualified TET and CTET. अभी कंपलसरी नहीं है, किसी भी राज्य का टेट या सीटेट आपने क्वालिफाई नहीं किया है बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर जो है क्लियरली ये चीज़ तो बिल्कुल समझ में आ ही रही है कि ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने मास्टर डिग्री की हुई है सब्जेक्ट में तो उनको प्रेफरेंस बिल्कुल मिलेगी, और जिनका टेट या सीटेट क्वालिफाई किया हुआ है तो उनको बिल्कुल यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी, बाकी कंपलसरी नहीं है। तो ऐसे में आप लोग जहाँ कोई फीस नहीं लग रही है, ना कोई एग्जाम है, ना कोई इंटरव्यू है, अगर आप लोग यहाँ पर जो है अप्लाई कर देते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि कुछ कैंडिडेट जो है वो माइंड में ये चीज़ बैठा कर रखते हैं कि यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज एक है हर सब्जेक्ट की, तो हमारा तो नंबर ही नहीं आएगा, ठीक है, ऐसे में सीट ही खाली रह जाती है। नेक्स्ट जो पोस्ट है असिस्टेंट टीचर BTC वालों के लिए, तो ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ग्रेजुएशन BTC या स्पेशल BTC ट्रेनिंग या डीएड स्पेशल एजुकेशन या चार साल का जो है बीलेड डीलेड किया हुआ है और साथ में जो है टेट या सीटेट क्वालिफाई है तो असिस्टेंट टीचर BTC ग्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ vacancy यहाँ पर आठ है।
अभी जो है यहाँ पर सैलरी आप देखें, सैलरी ये किस तरीके से देंगे, तो यहाँ पर सैलरी जो है वो पर डे के अकॉर्डिंग यहाँ पर दी जाएगी 26 डेज की, ठीक है। मंथ के आ, जो है 26 डेज में देंगे ये पर डे 550 रुपीज, साथ में ईपीएफ और ईएसआई, ठीक है। तो सैलरी जो है वो आप लोगों की लगभग जो है यहाँ पर अगर हम कहें तो साढ़े पाँच सौ अगर पर डे की आप करते हैं ट्वेंटी सिक्स डेज के, तो आपकी फोर्टीन थाउजेंड आपकी सैलरी बन जाती है। साथ में आपको जो है और भी जो है यहाँ पर जो ईपीएफ ईएसआई ये सब देते हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड तक आपकी सैलरी यहाँ पर रहती है। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ये vacancy है। एक अप्रैल 2024 से सेशन स्टार्ट होगा और 28 फरवरी 2025 तक आपका रहेगा कॉन्ट्रैक्ट। BTC के लिए यहाँ पर सैलरी पर डे 550 रहने वाली है, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। इच्छुक अभ्यर्थी अपना बायोडाटा, सभी आवश्यक जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं उनकी फोटोकॉपी लेकर आप लोगों को पहुंचना है छावनी परिषद कार्यालय, बंगला नंबर 54 सर्पेटाइन रोड, बरेली छावनी 243001। यहाँ पर जाकर आप लोग अपने बायोडेटा और अपने जो डॉक्यूमेंट है उनकी फोटोकॉपी आप सबमिट करवा देंगे 15 मार्च 2024 तक। date आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। एग्जाम या इंटरव्यू कुछ भी ऐसा नहीं है फिलहाल, तो आप ध्यान में रखिएगा। छावनी परिषद बरेली उत्तर प्रदेश से ये vacancy है। तो मेन वेबसाइट का जो लिंक है वो बिल्कुल आप लोगों को दिया जाएगा। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.